हे, अभी आप देख रहे हैं ए आर कॉन्सेप्ट LEARNING और हमारे इस चैनल के साथ आप जुड़े रहें।
हाय स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं assessment of LEARNING course 9 का ही टॉपिक है मेजरमेंट, और मेजरमेंट के स्केल कौन-कौन से हैं, लेवल ऑफ मेजरमेंट यानी मापन के स्तर क्या हैं, तो इसको हम डिस्कस करेंगे। तो आमतौर से हम जानते हैं कि कोई भी रिसर्च हो उसमें दो तरह के डेटा होते हैं, एक होते हैं क्वालिटेटिव डेटा और दूसरा क्वांटिटेटिव डेटा। तो आमतौर से जब हम आइटम एनालिसिस करते हैं, डेटा का एनालिसिस करते हैं, तो हम क्वालिटेटिव डेटा को हम क्वांटिटेटिव डेटा में बदलने की कोशिश करते हैं रिसर्च के अंदर। तो क्वांटिटेटिव डाटा को जो है मापने के लिए चार तरह के जो है स्केल, आ, मतलब बताए गए हैं, जिसमें पहला स्केल है नॉमिनल स्केल, दूसरा ऑर्डिनल जिसे क्रमित मापनी कहते हैं, तीसरा इंटरवल स्केल अंतराल मापनी, और चौथा रेशियो स्केल जिसे अनुपात मापनी कहते हैं। नॉमिनल स्केल नामित मापनी, इस स्केल में हम किसी डेटा को किसी गुण या उसके कैरेक्टरिस्टिक विशेषता के आधार पे हम वर्गीकृत करते हैं, बाकी किसी अदर तरीके से वर्गीकृत करना उसे संभव नहीं होता है। तो हम उस तरह की डेटा को जो है, अ, नॉमिनल स्केल कहेंगे। ये सबसे लोअर स्केल है और इन वर्गों को ना तो किसी क्रम में रखा जाता है नॉमिनल स्केल से जब हम डेटा को, अ, मेज़र करते हैं, ना ही उसकी हम तुलना कर सकते हैं, सिर्फ हम उसको वर्गीकृत कर देते हैं। जैसे हम धर्म के आधार पे व्यक्तियों को हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, लिंग के आधार पे हम महिला एवं पुरुष में, आ, बांट देते हैं। उम्र के आधार पे हम व्यक्तियों को बच्चे, जवान व बूढ़े, रंग के आधार पे काले, सफ़ेद, लाल, इस तरह से जब हम उसको कैटेगराइज करते हैं तो इस तरह के कैटेगराइजेशन को हम नॉमिनल स्केल कहते हैं। सेकेंड जो स्केल है उसका नाम है ऑर्डिनल स्केल, जिसे हम क्रमित मापनी कहते हैं। इसके अंदर जो है नॉमिनल स्केल खुद ब खुद शामिल होता है। जब हम, अ, डेटा को वर्गों में डिवाइड कर देते हैं और उसके साथ साथ उसे हम एक डेफिनेट सीक्वेंस भी दे देते हैं, तो इस तरह की मापनी को हम, अ, ऑर्डिनल स्केल कहेंगे। इसमें हम घटते या बढ़ते क्रम में हम डेटा को रख सकते हैं। जैसे सबसे बड़े से सबसे छोटे क्रम में हम क्या कर सकते हैं, इसको डेटा को हम अरेंज कर सकते हैं। सबसे लंबे से सबसे, अ, छोटे, अ, के हम, अ, सीक्वेंस में भी अरेंज कर सकते हैं। इसके अलावा क्रमिक मापनी में ऑर्डिनल स्केल में वर्गीकृत किए जाने वाले वर्गों में हम छोटा या बड़ा तो बता सकते हैं, लेकिन दो वर्गों के मध्य में कितना अंतर है या कितनी दूरी है ये नहीं बता सकते हैं।
तो इस तरह के मेज़रमेंट को हम क्रमित या ऑर्डिनल स्केल कहते हैं। आमतौर से जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कक्षा के आधार पे हम विद्यालय को हम क्या करते हैं, माध्यमिक विद्यालय, उच्च माध्यमिक विद्यालय, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में अरेंज कर देते हैं। उसी तरह से आ, किसी के आ, पद या स्थिति के आधार पे हम उसे शिक्षक, आचार्य, उपचार्य, व्याख्याता में हम आ, क्या करते हैं, अरेंज कर देते हैं, बांट देते हैं। तापमान को भी हम अधिक गर्म गर्म या ठंडा या बहुत ठंडा में बांट देते हैं। स्वीकृति के आधार पे भी हम सबसे अधिक सहमत, सहमत, असहमत, इस तरह से एक सीक्वेंस दे देते हैं। तो इसमें क्या होता है कि दो डेटा के बीच जो है हमें इंटरवल का पता नहीं चलता कि कितना इंटरवल है। जैसे मान लिया जाए कि एक बच्चे ने किसी एग्जाम में 90 परसेंट हासिल किया तो उसे फर्स्ट पोजीशन दे देते हैं। दूसरे बच्चे ने 85 परसेंट हासिल किया तो उसे हम सेकेंड पोजीशन दे देते हैं। लेकिन अगर तीसरे बच्चे ने 84 परसेंट हासिल किया तो उसे हम थर्ड पोजीशन दे देते हैं। तो यानी एक फर्स्ट और सेकेंड पोजीशन के बीच तो पाँच परसेंट का अंतर था, लेकिन सेकेंड और थर्ड पोजीशन के बीच एक परसेंट का अंतर है। तो इस तरह से इसे हम परसेंटेज के आधार पे जो है कितना इंटरवल है इसको हम मेज़र नहीं कर सकते हैं। किसी को हम फर्स्ट कह दिए, किसी को सेकंड कह दिए, किसी को थर्ड कह दिए, तो अब उस उन लोगों के बीच में कितना अंकों का डिफरेंस है ये पता नहीं चल पाता है। तो इस तरह के स्केल को हम ऑर्डिनल स्केल, इंटरवल स्केल, अंतराल मापनी।
कहते हैं।
तो जब हम डेटा को क्या करते हैं, क्लासीफाइड कर देते हैं, फिर उसे हम ऑर्डर दे देते हैं। ऑर्डर देने के बाद उन वर्गों के बीच में कितना अंतर है यह भी बता देते हैं। तो इस तरह के जो मेजरमेंट स्केल होते हैं उसे हम इंटरवल स्केल कहते हैं। इसमें जो दो लगातार वर्गों के मध्य की जो दूरी होती है या अंतर जो होता है वो हमेशा एक जैसा होता है, इक्वल होता है। परंतु इस मेजरमेंट स्केल में कोई एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट नहीं होता है। शून्य हो सकता है लेकिन कोई एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट ही हो, जीरो से ही हम किसी चीज़ को शुरू करें, ऐसा नहीं होता है इंटरवल स्केल में। इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि जब हम टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में मेज़र करते हैं तो हम जीरो से हंड्रेड डिग्री तक जाते हैं, तो जीरो से हंड्रेड तक जाने में हमें हंड्रेड इक्वल पार्ट मिलते हैं। लेकिन जब हम टेम्परेचर को दूसरी यूनिट फ़ारेनहाइट में मेज़र करते हैं तो वहाँ पे हम 32 डिग्री फ़ारेनहाइट से स्टार्ट करते हैं और 212 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि 180 जो इक्वल पार्ट होता है, आ, पार्ट में बांटा जाता है। उसी तरह से हम आ, जब हम केल्विन में मेज़र करते हैं तो 273 केल्विन से शुरू करते हैं, 373 केल्विन तक जाते हैं, इसके बीच में भी 100 इक्वल पार्ट होता है। तो यहाँ पे कोई एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट नहीं होता है। टेम्परेचर को आमतौर से जब हम मेज़र करते हैं तो इस तरह की चीज़ें हम देखते हैं। तो इसी तरह से इंटरवल स्केल में कोई जीरो पॉइंट नहीं होता है, यहाँ पे जीरो काल्पनिक होता है।
लेकिन हम इसमें यह बता सकते हैं कि वर्गों में कौन छोटा है, कौन बड़ा है, कितना बड़ा है, कितना छोटा है, ये सारी चीज़ें हम बता सकते हैं। आकलन मापने के उदाहरण में हम व्यक्तित्व का आकलन, किसी विषय में उपलब्धि या क्रिएटिविटी का हम असेसमेंट या बुद्धि का यानी कि इंटेलिजेंस का असेसमेंट जो है कर सकते हैं।
और ये
लास्ट है रेशियो स्केल, इसमें सारे स्केल शामिल होते हैं। इसमें अनुपात जो हम इंटरवल स्केल पर हैं उसके सारे गुण, जैसे कैटेगराइज करना, ऑर्डर दे देना, दो वर्गों के बीच दूरी बता देना। इसके अलावा साथ साथ इसमें क्या होता है, एब्सोल्यूट ज़ीरो पॉइंट होता है, यह शून्य बिंदु निश्चित होती है इसके अंदर। इस मापनी में सभी प्रकार की बुनियादी जो भी मैथमेटिकल मतलब कैलकुलेशन होते हैं, जोड़ घटाव गुना भाग, ये सब किया जा सकता है। हालांकि मापन की इकाई यहाँ भी काल्पनिक होती है। यह मापनी मापन का सबसे आ, क्या कहते हैं हाईएस्ट लेवल का जो है स्केल है। इसमें मापन किए जाने वाले जो डेटा होते हैं को इससे पूर्व की सभी जो मेजरमेंट स्केल है उस पर मापा जा सकता है। यह मापन का जो है सबसे ज़्यादा शुद्ध एक्यूरेट लेवल होता है।